हेलो दोस्तों, अगर आप ऑप्शन ट्रेडिंग करते हैं तो ऑप्शन ट्रेडिंग में डायरेक्शंस को आइडेंटिफाई कैसे कर सकते हैं, डायरेक्शंस को पता कैसे लगा सकते हैं, आज मैं आपको इसके कुछ रूल्स और कुछ क्राइटेरिया बताऊंगा जिससे आप डायरेक्शंस को पूरी तरह से 100% तो आइडेंटिफाई नहीं कर पाएंगे, लेकिन ज़्यादा पॉसिबिलिटी कि आप 60 से 70% तक का डायरेक्शंस को आइडेंटिफाई कर सकते हैं। यूट्यूब पे आपको ज़्यादातर लोग कोर्स में क्या बताते हैं, आपको सेटअप बता देंगे कि एम पे आपको यहाँ पे बाय करना है, डब्लू पे आपको यहाँ पे बाय करना है, लेकिन वो कभी भी आपको डायरेक्शंस नहीं बताते हैं। क्योंकि अगर आप डायरेक्शंस को अगर सीख जाएंगे तो आप चाहे ऑप्शन सेलिंग करो चाहे आप ऑप्शन बाइंग करो, आपको प्रॉफिट होगा। तो डायरेक्शंस का पता लगाना काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है डायरेक्शंस का। तो आइए मैं आपको बताता हूँ अपने एक्सपीरियंस के बेस पे कि डायरेक्शंस का आइडेंटिफाई आप कैसे कर सकते हैं। तो मोस्टली मार्केट का तीन चार फेज होता है। तो सबसे पहला जो फेज होता है वो यहाँ पे आता है ट्रेंडिंग मार्केट, तो दोनों साइड ट्रेंडिंग मार्केट हो सकता है। दूसरा होता है यहाँ पे साइडवेज मार्केट, ठीक है। साइडवेज मतलब कि एक लेवल एक लेवल नीचे और एक लेवल ऊपर, इसी लेवल के बीच में ही मार्केट यहाँ पे चलता रहेगा। तीसरा जो होता है वॉलेटाइल मार्केट। वॉलेटाइल मार्केट होता है एक बार नीचे एक बार ऊपर, इस तरह से मार्केट ऊपर नीचे करता रहेगा। चौथा जो यहाँ पे होता है वो होता है साइडवेज एंड वॉलेटाइल मार्केट, मतलब कि मार्केट में इस तरह से ऊपर तो जाएगा लेकिन थोड़ी देर साइडवेज रहेगा, then फिर इस तरह से ऊपर जाएगा, फिर इस तरह से मार्केट में इस तरह से नीचे आ जाएगा। इसको बोलते हैं साइडवेज और वॉलेटाइल मार्केट। अब यहाँ पे एक प्रोबेबिलिटी बढ़ जाता है कि अगर दो से तीन दिन ट्रेंडिंग हो चुका है, चाहे वो ऊपर के साइड हो चाहे वो नीचे के साइड हो, तो इसकी प्रोबेबिलिटी ज़्यादा है कि अगला दिन साइडवेज हो सकता है या फिर अगला दिन वॉलेटाइल हो सकता है या फिर वॉलेटाइल और साइडवेज हो सकता है, इसकी प्रोबेबिलिटी ज़्यादा है। वहीं पे अगर दो से तीन दिन मार्केट में साइडवेज है तो उसकी ज़्यादा प्रोबेबिलिटी है कि अगला दिन जो होगा वो एक ट्रेंडिंग मार्केट हो सकता है, वॉलेटाइल मार्केट हो सकता है अगर साइडवेज रहा तो। और अगर दो से तीन दिन तीन दिन अगर वॉलेटाइल बिहेव किया, साइडवेज बिहेव किया, तो उसकी ज़्यादा प्रोबेबिलिटी है कि मार्केट ट्रेंडिंग रहेगा। अब इसको मैं चार्ट पे प्रैक्टिकली आपको एग्जाम्पल के साथ दिखाता हूँ। फॉर एग्जांपल यहाँ पे सितंबर में आ जाते हैं, आप किसी भी मंथ में बैक टेस्ट कर सकते हैं इस चीज़ को। तो सिंपल आप सितंबर को देखेंगे तो ये कितना तारीख है मैं आपको दिखा देता हूँ। ये है वन सितंबर यानी कि फर्स्ट तारीख, पहला सितंबर। पहले सितंबर में आप देखेंगे ट्रेंडिंग मार्केट। अब ट्रेंडिंग मार्केट को यहाँ पे ये ट्रेंडिंग मार्केट है कैसे जानेंगे? ट्रेंडिंग मार्केट कभी भी ज़्यादा बड़े बड़े पुल बैक नहीं लेता है। सिंपल आप देखेंगे तो छोटा पुल बैक देन कंटिन्यू, तो ये है ट्रेंडिंग मार्केट। अब एक दिन यहाँ पे ट्रेंडिंग मार्केट हो गया है। अब अगला दिन हमें देखेंगे तो चार तारीख को मार्केट ओपन हुआ है, दो तीन तारीख को संडे, सैटरडे संडे होगा। तो अगला दिन आप देखेंगे तो मार्केट इस तरह से एक छोटे पुल बैक में मार्केट कंटिन्यू किया, पाँच तारीख यहाँ है। तो दो दिन यहाँ पे ट्रेंडिंग हो चुका है। तो मैंने आपको बताया था कि दो से तीन दिन अगर ऑलरेडी मार्केट ट्रेंडिंग हो चुका है तो अगले दिन प्रोबेबिलिटी क्या हो सकता है, अगला दिन या तो साइडवेज रहेगा या तो वॉलेटाइल रहेगा या तो साइडवेज वॉलेटाइल रह सकता है। तो अब अगले दिन देखेंगे पाँच तारीख को क्या हुआ है, वो आप यहाँ पे देखिए। दो दिन ट्रेंडिंग हुआ, एक दिन, दो दिन, यहाँ पे मार्केट इस तरह से खुला, तो ये देखिए इस तरह से मार्केट साइडवेज रहा। तो दो दिन ट्रेंडिंग होने के बाद तीसरा दिन क्या रहा, साइडवेज। तो ये चीज़ें हम ईजिली प्रिडिक्ट कर सकते हैं चार्ट पे, और ये काम कितनी करती है, साठ से सत्तर परसेंट एक्यूरेसी आप जो इसमें पता लगा सकते हैं कि आज मार्केट कौन से डायरेक्शंस में मूव करेगा। अगर दो से तीन दिन साइडवेज या फिर वॉलेटाइल रहेगा तो ज़्यादा प्रोबेबिलिटी क्या है कि अगला दिन मार्केट ट्रेंडिंग हो सकता है। इसके साथ ही साथ अगर आपको और चीज़ें पता लगाना है, जैसे कि कहाँ पे बायर्स है, कहाँ पे सेलर्स है, कौन कब ट्रैप हो रहा है, इस चीज़ को भी अगर आप आइडेंटिफाई कर सकते हैं तो आपको ज़्यादा एक्यूरेसी मिल सकता है डायरेक्शंस फाइंड करने में। अभी हम और एग्जांपल्स देखते हैं। फिर अगला दिन क्या हुआ, इस दिन यहाँ पे साइडवेज रहा मार्केट। अब मुझे बताइए कि जब साइडवेज रहा तो अगला दिन फिर चांसेस क्या है कि या तो साइडवेज रहे या तो वॉलेटाइल रहे। सिंपल सा देखेंगे तो अगला दिन क्या रहा, वॉलेटाइल रहा। अब मार्केट में क्या हुआ या अगला दिन क्या हो सकता है, अगला दिन हम कैसे प्रेडिक्ट करेंगे, इस दिन को भूल जाइए। तो यहाँ पे दो दिन ट्रेंडिंग हो चुका है, ठीक है, उसके बाद साइडवेज हो चुका है, ठीक है, साइडवेज के बाद वॉलेटाइल हो चुका है। यहाँ पे देखेंगे तो मार्केट वॉलेटाइल भी रहा। वॉलेटाइल मतलब एक बार नीचे ऊपर मार्केट दोनों साइड चलता है, इसको बोलते हैं वॉलेटाइल मार्केट। तो ये तीनों जो फेजेस है वो हो चुका है। तो अब मुझे बताइए कि अब कौन सा फेज आएगा। अब जाहिर सी बात है अब जो है ट्रेंडिंग होने का चांसेस ज़्यादा है, क्योंकि दो दिन, एक दिन साइडवेज हो गया, एक दिन वॉलेटाइल हो गया। अगर आप यहाँ से देखेंगे तो साइडवेज प्लस वॉलेटाइल, उसके बाद ट्रेंडिंग होने का पॉसिबिलिटी बढ़ जाता है। और अगला दिन आप देखेंगे तो इस तरह से मार्केट ट्रेंडिंग भी हुआ है। अब अगला दिन क्या हो सकता है, अब मुझे बताइए। अगला दिन या तो वो फिर से ट्रेंडिंग हो सकता है या फिर अगला दिन फिर से वॉलेटाइल बिहेव कर सकता है। तो अगला दिन क्या प्रोबेबिलिटी लग रहा है, तो अगला दिन मुझे फिर से ट्रेंडिंग की प्रोबेबिलिटी लग रहा है, या फिर ट्रेंडिंग होने के साथ साथ वॉलेटाइल साइडवेज प्लस वॉलेटाइल हो सकता है। तो देखते हैं क्या हुआ है। तो यहाँ पे देखिए मार्केट इस तरह से थोड़ी देर साइडवेज रहा, फिर मार्केट ऊपर गया, फिर इस तरह से धीरे धीरे, मतलब कि यहाँ जो मोमेंटम है वो अब ऊपर साइड की तरफ तो है लेकिन उस तरह का मोमेंटम नहीं है, लेकिन ट्रेंडिंग मार्केट इसको हम मान सकते हैं, मिनी ट्रेंडिंग इसको हम बोल सकते हैं। उसके बाद आप देखेंगे तो फिर से अगला दिन क्या होगा, अगला दिन आप देखेंगे तो फिर से यहाँ पे इसको भी हम मिनी ट्रेंडिंग बोल सकते हैं, क्योंकि इसमें कुछ खास मोमेंटम हमें देखने को नहीं मिल रहा है। मार्केट खुल तो रहा है लेकिन यहाँ पर टाइम पास कर रहा है, फिर एक छोटा सा मोमेंटम दे रहा है, तो इसको हम मिनी ट्रेंडिंग बोल सकते हैं। आप मुझे बताइए कि अगर दो से तीन दिन यहाँ पे अगर ट्रेंडिंग हो चुका है इस तरह से, यहाँ पे पहला दिन अच्छा ट्रेंडिंग हुआ और ये फिर यहाँ पे मिनी ट्रेंडिंग हुआ, ये क्यों हुआ? क्योंकि इस ट्रेंडिंग के बाद 90% जो ट्रेडर होंगे वो यहाँ पे एक्टिव हो चुके होंगे, वो एक्शन मोड में आ चुके होंगे कि अब ट्रेड लेना है, मार्केट ट्रेंडिंग हो चुका है। तो इसीलिए मार्केट यहाँ पे थोड़ा सा रुक रुक के स्लो हो जाता है, क्योंकि रिटेलर जहाँ एंटर करते हैं वहाँ बड़े प्लेयर एंटर नहीं करते हैं। तो सिंपल तीन दिन ट्रेंडिंग होने के बाद अगला दिन की क्या पॉसिबिलिटी पॉसिबिलिटी रहती है, मैंने आपको बताया कि अगर दो से तीन दिन मार्केट ट्रेंडिंग है तो अगला दिन पॉसिबिलिटी है साइडवेज या फिर साइडवेज प्लस वॉलेटाइल। तो देखते हैं अगला दिन क्या होता है। अगला दिन आप देखेंगे तो मार्केट इस तरह से यहाँ पे साइडवेज रहा। अब जब इस दिन साइडवेज रहा, तीन दिन ट्रेंडिंग होने के बाद, तो अगला दिन चांसेस है कि फिर से साइडवेज या फिर वॉलेटाइल रह सकता है। तो अगला दिन भी आप यहाँ पे देखेंगे तो इसको भी हम इस तरह से मार्केट धीरे धीरे यहीं पे रहा, फिर छोटा सा ऊपर भी कंसोलिडेट करते हुए रह गया। अगर इसको दोनों दिन को जोड़ देंगे तो यहाँ पे हम क्या होगा, साइडवेज प्लस वॉलेटाइल, इस तरह से मार्केट नीचे आया फिर ऊपर चला गया। तो ये तीन दिन लगातार हो चुका है। अब और यहाँ पे साइडवेज भी हो गया, वॉलेटाइल भी हो गया। मैक्सिमम जो अगर साइडवेज की बात करें तो दो से तीन दिन साइडवेज रहेगा, दो से तीन दिन वॉलेटाइल होने की प्रोबेबिलिटी रहती है। यानी कि टोटल चार से पाँच दिन आप मार्केट में देखेंगे तो साइडवेज प्लस वॉलेटाइल की प्रोबेबिलिटी बनी रहती है जब भी मार्केट ट्रेंडिंग होता है। तो अब अगला दिन भी देखेंगे तो मार्केट में यहाँ से क्या दिख रहा है, साइडवेज दिख रहा है, ये रहा साइडवेज, पूरी तरह से मार्केट यहाँ पे साइडवेज है। अब मुझे बताइए कि अगर तीन से चार दिन मार्केट साइडवेज प्लस वॉलेटाइल रहेगा तो मार्केट में ट्रेंडिंग होने की प्रोबेबिलिटी कितनी होती है। तो यहाँ पे मार्केट में ट्रेंडिंग होने की प्रोबेबिलिटी सबसे ज़्यादा बढ़ जाता है कि मार्केट अगले दिन ट्रेंडिंग हो, और देखिए अगले दिन ट्रेंडिंग रहा, देन फिर वही चलते रहेगा। देखिए यहाँ पे एक दिन ट्रेंडिंग, दो दिन ट्रेंडिंग, फिर अगला दिन वॉलेटाइल बिहेव, साइडवेज बिहेव, फिर यहाँ पे वॉलेटाइल साइडवेज होगा, फिर ट्रेंडिंग होगा, ये रहा ट्रेंडिंग। फिर यहाँ पे अब देखेंगे तो फिर अगला दिन साइडवेज रहेगा, ये रहा नीचे वॉलेटाइल साइडवेज साइडवेज, फिर अगला दिन फिर ट्रेंडिंग रहेगा। ये देखिए इस तरह से मार्केट यहाँ पे साइडवेज रहा, एक दो तीन दिन साइडवेज रहा, फिर दिन ट्रेंडिंग रहा। तो दो से तीन दिन अगर साइडवेज या फिर वोलेटाइल बिहेव कर रहा है तो ऑटोमेटिकली ये प्रोबेबिलिटी बढ़ जाती है कि अगला दिन मार्केट ट्रेंडिंग हो सकता है। तो इस तरह से आप ट्रेंडिंग मार्केट या फिर डायरेक्शंस को पता लगा सकते हैं और यही एक तरीका है जो जेन्युइन तरीका है डायरेक्शंस को पता लगाने का। तो सिंपल सा तरीका है, अगर आप डायरेक्शंस पता लगाना चाहते हैं तो मार्केट को फेजेस के बारे में आपको जानने पड़ेंगे कि मार्केट कौन से दिन में कैसा बिहेव किया हुआ है। अगर पिछले चार पाँच दिनों से मार्केट साइडवेज प्लस वोलेटाइल है तो ट्रेंडिंग होने की प्रोबेबिलिटी ज़्यादा होता है। अगर दो से तीन दिन मार्केट ऑलरेडी ट्रेंडिंग हो चुका है तो उसके बाद तीन से चार दिन market sideways plus volatile behave करेगा। तो यही चीज़ें आप चार्ट पे बैक टेस्ट करके देख सकते हैं, आपको सेम टू सेम यही सारी चीज़ें देखने को मिलेगा। मैं आपको एक लेटेस्ट एग्जाम्पल भी दे देता हूँ। जैसे कि यहाँ पे देखिए ट्रेंडिंग मार्केट होने के बाद दो दिन साइडवेज रहा, दो दिन साइडवेज होने के बाद फिर से अगला दिन इस तरह से मार्केट ट्रेंडिंग हो गया। तो साइडवेज प्लस वोलेटाइल प्लस इस तरह से ट्रेंडिंग मार्केट आता है। तो इस तरह से आप जो है यहाँ पे आइडेंटिफाई कर सकते हैं। तो इस तरह से एक मोटा मोटी हम यहाँ पे फिफ्टी सिक्सटी परसेंट पता लगा सकते हैं कि मार्केट का डायरेक्शंस किस तरफ रहेगा और कब किसको ट्रैप कर रहा है, कब कौन प्रॉफिट में है। अगर आप ये सब भी आइडेंटिफाई अगर आप चार्ट पे देखते हैं तो ज़्यादा आपको एक्यूरेसी डायरेक्शंस को फाइंड करने में आपको मिलेगा। तो I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो लाइक करिए, चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।